Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी रेसिपी लेके आए हैं। लाजवाब रेसिपी है काली मसूर और इस जिसे खड़ी मसूर भी कहते हैं, उसकी रेसिपी है। और बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही जल्दी भी बन जाती है। तो चलिए देखते हैं कि इसे बनाने में किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं और इसके लिए हमने, हमारे पास पिसा मसाला इस टाइम नहीं था जीरा और काली मिर्च का, तो हमने आधी चम्मच जीरा और काली मिर्च और लाल मिर्च और हरी मिर्च को का पेस्ट बना लिया था। और यहाँ पे एक चम्मच हम धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आता है और तीखा कम होता है। यहाँ पे आप चिकन मसाला ज़रूर डालिएगा। अगर आपके पास चिकन मसाला या मीट मसाला है तो आधी छोटी चम्मच वो डालिएगा और आधी छोटी चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। ओके, आप चाहे तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अब इनको, इन मसालों का अच्छा सा घोल बना के हम गाढ़ा घोल बना के साइड में रख देंगे कि हमारे मसाले अच्छे से फूल जाएं, भीगने के लिए रख देंगे। सबसे पहले हम मसाला प्रिपेयर इसीलिए कर रहे हैं कि ये अच्छे से भीग जाएं। तो भिगा के हम इसे साइड कर देंगे। अब हम एक कुकर लेते हैं। कुकर में हमने सरसों का तेल डाला है, दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल रहे हैं और हम सरसों का तेल यूज़ कर रहे हैं। आप चाहे जो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल जिसमें भी आप खाना बनाते हैं वो, लेकिन हम सरसों का तेल यूज़ कर रहे हैं, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहे तो ये भी डाल सकते हैं। तेल गर्म हो जाए तो एक तेज़पत्ता और आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और तड़कने देंगे इस तड़के को और अच्छे से तड़क जाएगा। दो पिंच हींग डाल दिया हमने। इसके बाद अब हम एक दो बड़ी मीडियम प्याज को स्लाइसेस में करके हमने काट लिया था और इसको अब इसमें डाल देंगे और हम इसका जब तक कलर चेंज नहीं होने लगेगा तब तक इसे हम भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। आपको पूरी कुकिंग मीडियम फ्लेम पे करनी है। प्याज को अच्छे से भून लेंगे कि जिससे हमारा प्याज में कच्चापन ना रहे। जब कलर चेंज होने लगेगा तब इसमें हम एक बड़े चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट हम डाल देंगे और इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। अब हमारा लहसुन अदरक अदरक का पेस्ट भुन गया है। अब जो हमने मसाला तैयार किया था, भिगो के रखा था, उसे अब हम इस तेल में डाल देंगे। मसाले को उसमें डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। जब तक इसमें से तेल रिलीज़ ना हो जाए तब तक हमें इसे भूनना है अच्छे से। कम से कम आपको मीडियम फ्लेम पे दो मिनट तक भुनना है मसालों को।
ये देखिए फ्रेंड्स, तेल रिलीज़ होने लगा है और अब हम यहाँ पे एक बड़ा टमाटर कट करके डाल देंगे। चाहे तो आप यहाँ पे पेस्ट भी डाल सकते हैं, अगर आप ज़्यादा टमाटर पसंद करते हैं तो यहाँ पे आप दो बड़े टमाटर डाल सकते हैं। टमाटर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और जैसे हमने टमाटर डाले वैसे ही हम यहाँ पे नमक डालेंगे। जितना हमें पूरी दाल में नमक चाहिए उतना नमक हम एक बार में डाल दे रहे हैं। अगर आप चाहें तो दो बार में भी करके डाल सकते हैं। हम यहीं पे ही पूरे हम यहाँ पे ही पूरा नमक डाल दे रहे हैं और अगर आपको कम ज़्यादा लगे बाद में तो आप डाल सकते हैं, ऐड कर सकते हैं इसमें नमक। हमने नमक यहाँ इसलिए डाल दिया कि जिससे हमारे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए और जल्दी भुन जाए। अब हमारा टमाटर देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। अब यहाँ पे है जो हमने काली मसूर, जो खड़ी मसूर है, उसे धो के आधा घंटा पहले हमने रख दिया था भिगो के। अब इसे अब हम अपने कुकर में डाल देंगे मसालों के साथ और फिर इसे दो मिनट तक इसे भी भून लेंगे। मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करके इसे हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब यहाँ पे हम पानी अपना ऐड कर दे रहे हैं। हमने एक कटोरी मसूर की दाल लिया तो इसके हिसाब से हम तीन बड़ी कटोरी हम पानी डालेंगे। जिस जो मेज़रमेंट हमने दाल के लिए किया है उसी से ही तीन गुना पानी डाल रहे हैं यहाँ पे। और बाकी पानी अगर हम जब ये कुक हो जाएगा तो अगर हमें लगेगी ज़रूरत तो डालेंगे, वरना नहीं डालेंगे। अगर आपको थोड़ी पतली दाल खानी है तो आप चार चार गुना पानी डालिएगा, क्योंकि थोड़ा प्रेशर कुक होने पे दाल पानी कम होता है। और अगर आपको गाढ़ी दाल खानी है तो तीन कटोरी डालिएगा। और अब हमने यहाँ पे ढक के से थोड़ा सा बॉईल कर लिया था। अब यहाँ पे हम थोड़ा धनिया भी डाल दे रहे हैं। प्रेशर कुक करने से पहले थोड़ी धनिया अभी डाल रहे हैं, थोड़ी धनिया हम बाद में डालेंगे। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अब हम यहाँ पे धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे, ढक देंगे और सीटी आने तक का वेट करेंगे। यहाँ पे हम कम से कम पाँच विसल लगाएँगे। पाँच विसल में दाल कुक हो जाएगी अच्छे से। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी अब दाल बन के तैयार हो चुकी है।
सीटी आ चुकी है और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और यहाँ पे हम गैस रिलीज़ होने तक का वेट करेंगे। जब कुकर की अपने आप ही गैस रिलीज़ हो जाएगी तब इसे खोलेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सर्व की है, कितना टेस्टी लग रहा है। इस पर थोड़ा सा और धनिया स्प्रिंग कर दिया है हमने। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत यमी लगता है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और जल्दी बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको कुछ चटपटा खाने का मन है, आप नॉनवेज नहीं खाते हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगती तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you friends watching this video.